दोस्तो टीवी इंडॉस्ट्री की अभिनेत्रियां इतनी बहतरीन अदाकाराएं हैं कि इन्हें जिस करदार में भी देखा जाए उन करदारों को ये बेहदी खुबसूरती से परदे पर उतारती हैं जाहे फिर बात एक हस्बेंड की वाइफ की हो या फिर एक नंद की भावी की इनके हर एक करदार को इतना जादा पसंद किया जाता है कि इनकी बदालत सीरिल भी टी आरपी के मामले में हमेशा टॉप पर ही रहता है लेकिन दोस्तों आज हम आपको परदे पर नंद की भावी और हस्बेंड की खुबसूरत पतनी का करदार निभाने वाली इन अभिनेत्रियों के रियल लाइफ नहीं बलकि रियल लाइफ हस्बेंड और नंद से रूबरू करवाने वाले हैं जो कि इनसे बेहत प्यार करते ह और दिखने में बेहुत स्ट्राइलिश नजर आते हैं तो देर ना करते हुए चलिये जानते हैं कौन सी हैं वो अधाकारा हैं और उनके रियल लाइफ हस्बेंड और नंद। नजर आ चुके हैं पर आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इनका ये रिष्टा कुछ जादा समय तक नहीं चल पाया था और साल 2012 में ही आपसी मदभेत की कारण दोनों तलाक लेकर एक दूसरे से अलग हो गए थे पर बात की जाए डलनास इरानी की नंद के बारे में तो इनक की एक नंद है जिनका नाम सुनैना पॉल है और ये अकसर लाइम लाइट से दूर ही रहती हैं और इसलिए इनके बारे में गूगल पर कुछ भी खास जानकारी उपलब्ध नहीं है सीरिल में ये है मोहबती की डॉक्टर इशिता भला का किरतार निभा कर मशूर हुई दिव्यांका तरपार्थी आज भले ही सीरिल में नजर ना आती हूँ लेकिन आज भी इन्हें किसी पहचान की कोई जरूरत नहीं वही अगर बात करें इनके रियल लाइफ हस्बेंट और नंद के बारे में तो बता दें कि इन्होंने साल 2016 में अपनी कोस्टार विवेग दहिया के साथ घर बसाया था जो कि हमें इनके साथ सीरिल ये है मोहबते में नजर आए थे साथ ही ये टीवी के और भी कई पॉपलर टीवी शोज में अपनी एहम भूमी का निभाच चुकी है वही बात की जाए दिव्यांका त्रिपार्ठी के नंद की तो इनकी एक प्यारी सी नंद है जिनका नाम रिया दहिया है जिनके साथ दिव्यांका की काफी अच्छी वर्निंग है जिनने अकसर एक साथ पार्टियों में खूब मस्ती करते हुए देखा जाता है जहां दोनों के लोगों की पहली पसंद बन चुकी है वही अगर बात करें इनके रियल लाइफ हस्बेन और नंद के बारे में तो इनके पती का नाम रवी दूबे है जिनके साथ ये साल 2013 में शादी के बंधन में बनी थी आप रवी दूबे को तो काफ़ी अच्छे से जानते ही होंगे जिन्होंने साथ बिना सासुराल और जमाई राजा जैसे कई सीरिल्स में काम किया है वही बात करें रवी दूबे की बहन यानि की सरगुन मेहता की नंद के बारे में तो बता दें कि रवी दूबे की अपनी कोई बहन नहीं है तो ऐसे में सरगुन मेहता की नंद होने का कोई सवाल ही नहीं उठता ससुराल सिमर का सीरिल में सिमर की मुख्य भूमी का निभा कर हर घर में अपनी एक खास पहचान बनाने वाली दिपिका ककड आज किसी पहचान की महताज नहीं वही अगर बात करें इनके रियल लाइफ हस्बेंड और नंद के बारे में तो इन्होंने साल 2018 में अपनी कोस्टार शोईब इबराहिम के साथ शादी रचाई थी जो की टीवी इंडॉस्ट्री के एक मशूर अभिनेता है और टीवी इंडॉस्ट्री के हाइस्ट पेड आक्टर भी बन चुके हैं वही बात की जाए दिपिका ककड की नंद की तो इनकी एक नंद है जिनका नाम सबा इबराहिम है और देखने में वो बेहत स्ट्राइलिश नजर आती है आपको बता दें कि इन दोनों भावी नंद का रिष्टा इतना गहरा है कि दोनों अक्सर सोशल मीडिया पर साथ में तस्वीरे पोस्ट करती रहती है जिसमें इन दोनों के बीच कितना प्यार है वो साफ साफ देखा जा सकता है नमबर पांच दृष्टी धामी कलर्स के लोग प्रेशो मधुबाला से प्रसिद्ध हुई अभिनेतरी दृष्टी धामी ने टीवी के और भी कई सूपर हिट सीरिल में अपनी एहम भूमी का निभाते हुए लाखो करोडों लोगों को अपना दीवाना बनाया है लेकिन अगर बात की जाए इनके हस्बन और नंद की तो इरोनी साल 2015 में NRI बिजनसमैन नीरज खेमका से शादी की थी जिनकी साथ ये शादी से पहले करीब 6 सालों तक रिलेशन्शिप में रही थी वेल इस हस्बन वाइफ के रिष्टे में तो बेहत प्यार है वहीं दृष्टी धामी अपनी नंद शिवानी खेमका के साथ भी बेहत अच्छा बॉंड शेयर करती हैं जिन्होंने अपनी इस नंद भावी के प्यार को जाहिर करते हुए सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीरे भी शेयर की हैं जहां इस नंद भावी की जोड़ी को देखकर आप ये साफ अंदासा लगा सकते हैं कि दोरों के बीच नंद भावी से जादा बेस्ट फ्रेंड का रिष्टा है तो दोस्तों आपको इन अभिनेत्रियों में से किस अभिनेत्री के साथ उनके हस्बेंट और नंद की जोड़ी सबसे ज़ादा बेस्ट लगी आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही टीवी जगत से जोड़ी ऐसे और मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले